कि आज का इस वीडियो में हम खास तौर पे जो चीज़ डिस्कस करने वाले हैं वो है एक आरटीआई का रिप्लाई का बारे में। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, आरटीआई का रिप्लाई, क्योंकि आपको ये पता होगा कि लास्ट टाइम हमने एक आरटीआई फाइल किया था regarding applicability of disability pension for minimum service who have rendered not more than 15 years, यानी कि जो रिक्रूट से लेकर के 15 साल से नीचे वाले जितने भी सर्विस वाले हैं, आप सबका जो मेडिकल Pension, disability pension का बारे में जो,
और आपका सारा ब्यूटी शॉपिंग काम हो जाए पर्पल पे, क्योंकि यहाँ है best selection of makeup and skin care products Indian और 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 ये पॉकेट फ्रेंडली। पंद्रह साल से नीचे वाले जितने भी सर्विस वाले हैं, Pension, disability pension का बारे में।
सॉरी थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम हुआ है, Disability Pension के बारे में बहुत सारे सवाल था, सभी सवाल का जवाब मेरे पास नहीं था, क्योंकि सिग्नल रिकॉर्ड्स से शुरू करके एएमसी रिकॉर्ड्स, आरटी रिकॉर्ड्स, एमई रिकॉर्ड, सभी जगह में मैंने आरटीआई डाला था और वहाँ से कोई इसका सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई मुझे नहीं मिला। इसके बाद फिर मैंने सीडीए Pension इलाहाबाद को रिप्लाई आरटीआई एप्लीकेशन किया और जो सभी क्वेश्चंस आप मुझसे पूछते हैं जिसका जवाब मेरे पास नहीं था, वो सबका जवाब आज मिल चुका है। आप थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं एक एक करके आपका जो मेन सवाल जो होता है Disability Pension को लेकर के, खास करके जो 15 ईयर से कम सर्विस वाले हैं, जो एससीआरसी अनुलिंग करके घर जाना चाहते हैं, या फिर आपका सीओ ने आपको शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट ऑफर एक्सेप्ट नहीं किया आपका और आपको घर भेजा जा रहा है, इस केस में आपको कौन सा Pension मिलेगा, क्या क्राइटेरिया है, कितना Pension मिलेगा, इस सारे बातों का जो भी डाउट था सभी डाउट्स आज क्लियर होगा। ठीक है। सो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि Disability Pension, चाहे सर्विस Pension हो चाहे आपका फैमिली Pension हो, सभी Pension का गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन का आधार पे Pension एडमिसेबल होता है और इसके लिए फुल अथॉरिटी जिसके पास है वो है PCDA Pension। तो आर्म फोर्सेस के लिए, सो आर्म फोर्सेस का PCDA Pension ने बिल्कुल क्लियर करके बताया, बताया मतलब क्या है, जो भी मैंने क्वेश्चन दिया था उस क्वेश्चन के आंसर उन्होंने with provision of arm forces regulation, regulations का साथ में उन्होंने जवाब दिया। तो एक एक करके हम क्वेश्चन को लेंगे और क्वेश्चन का साथ साथ जो जवाब उन्होंने दिया हुआ है वो भी आपको बताएंगे। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए ये है आरटीआई का रिप्लाई, ठीक है, ये आरटीआई का रिप्लाई आया हुआ है और इसमें कई पेजेस है, हाँ, इसमें कम से कम 8-10 पेजेस है और सभी पेजेस का फोटोकॉपी करके उन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। देखिए तो ये सभी का मैं एक एक करके आपको बताऊंगा, ठीक है, पढ़ के मैं आपको सुनाऊंगा। ओके, और देखिए ये तो आप देखना पॉसिबल नहीं है, तो इसका एक जिस्ट जो है मैंने अपना website जो है आपको पता है कि ESM Info Club dot com, W W W dot E S M info club dot com, वहाँ पे इसका जिस्ट दिया हुआ है बिल्कुल डिटेल में विथ क्लैरिफिकेशन, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप उसमें पढ़ भी सकते हैं इंटरेस्टेड है तो। अभी तो केवल इंग्लिश मीडियम में डाला है और कल तक मैं हिंदी में भी ये दे दूंगा पूरा, ठीक है। तो अब फिलहाल हम एक बार कोशिश करते हैं कि ये जो भी है सवाल, ये सवाल का जो आंसर जो दिया हुआ है इसको एक बार देखने के लिए, ठीक है। सॉरी, अच्छा देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन था, क्वेश्चन ये था कि जो अनविलिंग करके शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट नहीं लेना चाहता है, शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट अनविलिंग करके जो लोग मेडिकली रिलीज होते हैं, इस बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं बताना चाहूँगा। देखिए, जब भी कोई आर्म फोर्सेस पर्सनल, चाहे वो अफसर हो या पीबीआर हो, कोई भी हो, जब परमानेंट मेडिकल कैटेगरी जब होता है आपका, तो आपको एक शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट ऑफर किया जाता है। उस अपॉइंटमेंट ऑफर किया किए जाने पर आपका विलिंगनेस मांगते हैं। मान लीजिए आप विलिंग हैं, ठीक है, पर आपको शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट नहीं दिया जा रहा है। इस केस में क्या होगा, आपको रिलीज फ्रॉम सर्विस किया जाएगा। ये कैटेगरी नंबर वन केस हो गया। दूसरा कैटेगरी क्या होता है कि आपसे शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट का विलिंगनेस मांगा गया, आपने अनविलिंग कर दिया, ठीक है, तब भी तब भी आपको फौज से रिलीज किया जाएगा। ये दोनों ही केसेस में अगर आपका सर्विस पंद्रह साल से नीचे है, मान लीजिए आपका सर्विस एक साल है, दो साल है, या दस साल है, या बारह साल है, आपका सर्विस कुछ भी हो, तो इस केस में मैंने जो क्वेश्चन किया था, whether such release from armed forces on unwillingness to accept sheltered appointment is treated as medical invalidment और premature release. पहला क्वेश्चन ये था, क्योंकि देखिए बहुत सारे जगह से मुझे फीडबैक मिला है कि मेडिकली ये जो S C R C suitability cum retention certificate यानी कि शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट लेने में जो अनविलिंगनेस दे रहा है, इस केस को, ये जो केस है, this case is being treated as premature retirement, but this is absolutely false statement. इस स्टेटमेंट का कोई बेस नहीं है, क्योंकि अभी ये जो PCDA pension है क्लियर किया है, ठीक है। और मैं क्वेश्चन को पहले पूरा पढ़ लेता हूँ, फिर आपको बताएंगे इसका जवाब क्या लिया उन्होंने। अच्छा, please provide a soft copy of hard copy of documentary evidence of the government order in support of the information. Okay, तो अब देखिए इंफॉर्मेशन क्या दिया। मेरा क्वेश्चन ये था कि इस टाइप के जो रिलीज है, जो अनविलिंग करके रिलीज होना चाहते हैं जिनका सर्विस 15 ईयर्स से कम है, ठीक है, या फिर 10 साल से कम है या फिर 15 साल से कम है, कोई भी केस हो, तो इस केस में इसका जो इनवैलिड, इसका जो रिलीज है इसको मेडिकल इनवैलिड बोला जाएगा या फिर premature retirement बोला जाएगा। तो देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने मुझे ये बताया कि as per regulation 95 the case will be treated. अब देखिए 95 में क्या लिखा, लिखा हुआ है, 95 में क्लियर लिखा हुआ है कि individual who is placed in a low medical category permanently and who is discharged because no alternative employment in his trade oblique category suitable to his low medical category could be provided or who is unwilling to accept the alternative appointment. देखिए, or who is unwilling to accept the alternative appointment or who having been retained in alternative appointment is discharged before completion of the engagement shall be deemed to have been invalidated out of service under the entitlement rules for casualty pensionary award 1982. तो इस हिसाब से क्या है, आपका जो रिलीज है ये इनवैलिड फ्रॉम सर्विस माना जाएगा, invalid, medically invalidate out of service माना जाएगा। अब देखिए medically invalidate out of service जो केस है, इस केस में मैंने ये पूछा था, इज देयर, सेकंड जो क्वेश्चन था, is there any minimum service length required for grant of disability pension to such disabled soldier. इस तरह से जो अनविलिंग देखिए जो रिटायर हो रहा है या फिर जो जिनको जबरदस्ती भेजा जा रहा है शेल्टर ऑफ अपॉइंटमेंट ना देखे, इस टाइप के जो केसेस है, इस केसेस में disability pension ग्रांट करने के लिए कोई मिनिमम सर्विस लेंथ का जरूरत है क्या? ऐसा है कि मिनिमम 6 महीना सर्विस होना चाहिए या मिनिमम 10 साल सर्विस होना चाहिए या फिर मिनिमम 2 साल सर्विस होना चाहिए, ऐसे कोई लिमिट है? इनका क्वेश्चन है नो, कोई लिमिट नहीं है, कोई सर्विस लिमिट नहीं है। देखिए इसका जवाब में इन्होंने दिया हुआ है पैरा 81, रेगुलेशन 81 ए ये दिया हुआ है और उसमें लिखा हुआ है service personnel who is invalidate from service on account of a disability which is attributable to or aggravated by such service may be granted disability pension consisting of service element and disability element in accordance with the regulations in this section. There shall be no condition of minimum qualifying service for earning service element. देखिए इसमें क्लियर लिखा हुआ है, पर बहुत सारे केसेस में क्या हुआ है, मेरे पास बहुत एविडेंस है, आप ही लोगों ने बताया कि केवल मात्र डिसेबिलिटी एलिमेंट दिया गया, सर्विस एलिमेंट नहीं दिया गया। But this is absolutely wrong.
जो भी आपका रिकॉर्ड ऑफिस कर रहा है या फिर PCDA कर रहा है, this is absolutely wrong system, ठीक है। आप-, आपको Disability Pension का अंदर दो एलिमेंट जो होता है, एक होता है सर्विस एलिमेंट, एक होता है डिसेबिलिटी एलिमेंट। डिसेबिलिटी एलिमेंट और सर्विस एलिमेंट ये दोनों ही अर्न करने के लिए कोई मिनिमम सर्विस नहीं है, ठीक है। बहुत लोगों को ये बताया गया कि आपका 10 साल सर्विस नहीं है इसलिए आपको डिसेबिलिटी एलिमेंट सर्विस एलिमेंट नहीं मिलेगा। This is absolutely wrong, absolutely wrong, ठीक है। आप कोर्ट केस कीजिए, मैं तो बता दूं, आप कोर्ट केस कीजिए, सीधा आप एएफटी में जाके केस फाइल कीजिए, ठीक है। इसका कोई बेस नहीं है। अगर कहीं, अ, किसी अथॉरिटी ने आपको डिनाई किया तो आप कोर्ट को अपील कीजिए, ठीक है, आपको Pension मिलेगा, क्योंकि मिनिमम कोई सर्विस लेंथ इसके लिए नहीं है एज पर रेगुलेशन 81, ठीक है। ये जो चीज़ें हैं सारी चीज़ें मैंने अपना website W W W dot E S M info club dot com वहाँ पे मैंने दिया है डिटेल में, ताकि आप उसका प्रिंट आउट ले, लेके आप उसका प्रिंट आउट लेके आप अपना एडवोकेट से आप अप्रोच कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आप, आपका एडवोकेट भी समझ जाएँगे कि क्या-क्या प्रोविज़न है, ठीक है। ये सारी चीज़ें रेडी रेफरेंस उनको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये गया सेकेंड क्वेश्चन का जो आंसर था। अच्छा, अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। देखिए तीसरा क्वेश्चन मेरा ये था, is there any specific government order for admissibility of disability pension to such eligible disabled JCOs who are disability aggravated oblique attributable with less than 15 years and less than 10 years of service who are unwilling to accept sheltered appointment and released from the armed forces? If so, kindly provide the documentary evidence. तो मैंने ये मांगा था कि इसका कोई, अ, एविडेंस कुछ है या नहीं, ठीक है, इस टाइप का जो Disability Pension ग्रांट करने के लिए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखिए ये जो दिया हुआ है इसमें Disability Pension किस केस में ग्रांट होगा और, आ, इसका 59 में दिया हुआ है, ठीक है, किस केस में होगा और किस केस में नहीं होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें उन्होंने दिया हुआ है। तो इसका भी डिटेल्स मैंने दे दिया और कई बार आपको बताया भी। देखिए इसका डिटेल्स ये है कि Disability Pension मिलने के लिए एक तो कोई मिनिमम सर्विस का जरूरत नहीं है, आपका एक दिन सर्विस है तब भी आपको disability element and service element दोनों ही मिलेगा, ठीक है। पर इसके लिए जो को-, जो कंडीशंस है, जो यहाँ पे बताया गया, जो कंडीशंस है, ये कंडीशंस क्या है? फर्स्ट कंडीशन, आपका डिसेबिलिटी एग्रीवेटेड या एट्रीब्यूटेबल होना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, आपका डिसेबिलिटी मिनिमम 1% होगा तब भी आपको मिलेगा। 20% का जो स्लैब है वो आपके लिए नहीं है। लेस देन 15 इयर्स वाला जो केस है आप लोगों के लिए, जो, अ, ये जो मेडिकल रिलीज है, जो मेडिकल इनवैलिड केस है, इनवैलिड केस के लिए 20% का जो कैपिंग है वो लागू नहीं है, ठीक है। आपका 1% भी डिसेबिलिटी होगा तब भी आपको Disability Pension मिलेगा, ओके। अच्छा, सच सिर्फ यही है कि आपका जो डिसेबिलिटी है वो एट्रीब्यूटेबल या एग्रीवेटेड दोनों में से कोई एक होना चाहिए। ओके, अच्छा, अब देखिए आप में से ऑडियंस में से बहुत लोग होंगे जो कि अबव 15 इयर्स ऑफ सर्विस है। आपके लिए क्या है? आपके लिए भी वही है। अगर आप मेडिकली इनवैलिडेट होते हैं, मेडिकली इनवैलिडेट का मतलब ये नहीं है कि आपको बोर्ड आउट किया जा रहा है। आप अगर एस सी आर सी में अनुलिंग देके जा रहे हैं, यानी कि शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट ना लेके अनुलिंग करके आप घर जा रहे हैं, तो आपका केस में invalidement, medically invalid out of service होगा और इस केस में आपका 1% भी डिसेबिलिटी होगा तब भी आपको Disability Pension मिलेगा, यानी कि डिसेबिलिटी एलिमेंट और सर्विस एलिमेंट दोनों ही आपको मिलेगा। ठीक है। अच्छा, अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या था। फोर्थ क्वेश्चन ये था admissibility of invalid pension to such PVR। अब देखिए ये तो क्या Disability Pension का, अब इनवैलिड Pension, इनवैलिड Pension के बारे में बताने से पहले मैं एक बार आपको बताना चाहूँगा कि इनवैलिड Pension क्या है, Disability Pension and invalid Pension, ये दोनों में फर्क क्या है। देखिए Disability Pension आपको तब मिलता है जब आपका डिसेबिलिटी आइदर एट्रीब्यूटेबल और एग्रीवेटेड, दोनों में से कोई एक आपका ई एस है, आपका जो ए पी एम एस 15 है, इनिशियल जो मेडिकल बोर्ड प्रोसीडिंग का डॉक्यूमेंट है, उसमें आपका अगर जो डिसेबिलिटी है वो अगर एट्रीब्यूटेबल या एग्रीवेटेड, यानी कि आपका जो डिसेबिलिटी है ये फौज का सर्विस का दौरान हुआ है या फिर फौज का सर्विस का वजह से हुआ है, ये दोनों में से एक अगर होगा, लिखा होगा, डॉक्टर ने, मेडिकल बोर्ड ने लिखा होगा, तभी आपको Disability Pension ऑथोराइज है। अगर ये नहीं है, मान लीजिए आपका डिसेबिलिटी है नॉट एट्रीब्यूटेबल नॉट एग्रीवेटेड, दोनों में नो लिखा हुआ है, एग्रीवेटेड एंड एट्रीब्यूटेबल जो कलम है ये दोनों ही कलम में आपका नो लिखा हुआ है, तो इस केस में क्या होगा? इस केस में अगर आपका सर्विस 15 साल से नीचे है और आप बोर्ड आउट हो रहे हैं या फिर मेडिकली अनविलिंग करके घर जा रहे हैं, तो आप तो इनवैलिडेट आउट ऑफ सर्विस तो है ही। और इस केस में, इन्हीं इन्हीं केस में जब आपका disability not attributable not aggravated है तो आपको इनवैलिड Pension मिलेगा। क्या मिलेगा? इनवैलिड Pension मिलेगा, आपको Disability Pension नहीं मिलेगा। ये किसके लिए एप्लीकेबल है? बिलो 15 ईयर सर्विस वालों के लिए है। और इनवैलिड Pension का जो रेट है वो है सर्विस एलिमेंट का बराबर। अगर आपको Disability Pension मिलता तो आपको दो एलिमेंट मिलता, एक डिसेबिलिटी एलिमेंट, एक सर्विस एलिमेंट। और आप देखिए आपको Disability Pension नहीं मिल रहा है, इनवैलिड Pension मिल रहा है, तो इनवैलिड Pension में फर्क क्या है, आपको डिसेबिलिटी एलिमेंट नहीं मिलेगा। सर्विस एलिमेंट जैसे आपको मिल रहा था सेम अमाउंट आपको इनवैलिड Pension में भी मिलेगा, यानी कि आपका जो टोटल एमोलूमेंट्स है उसका 50%। टोटल एमोलूमेंट्स क्या है? आपका जो बेसिक पे हो गया, आपका मिलिट्री सर्विस पे हो गया, आपका क्लास पे हो गया और आपका ग्रुप एक्स पे अगर ऑथोराइज है तो ये चारों को जोड़ के जितना होगा उसका 50% ये हो गया आपका सर्विस एलिमेंट। और सेम थिंग यही हो गया आपका इनवैलिड Pension।
अब इनवैलिड Pension मिलने के लिए नॉर्मल जो रूल्स है वह है कि 10 साल सर्विस होना चाहिए, नॉर्मल जो रूल्स जो पहले से चलते आ रहे हैं, ठीक है, 10 साल सर्विस होना चाहिए, 15 साल से कम और 10 साल से ज़्यादा सर्विस आपका होना चाहिए। Clause number 1। Clause number 2, invalid pension below 10 years का सर्विस वालों को भी मिलता है। आप सब जानते हैं जुलाई 2020 में एक लेटर इश्यू हुआ जहाँ पे बताया गया आपका डिसेबिलिटी अगर ऐसे हो जो कि fully incapacitated for military and civil, यानी कि you are unfit for civil service and military service, दोनों के लिए ही अगर आप अनफिट है तभी आपका केस में बिलो 10 इयर्स का केस में आपको इनवैलिड Pension मिलेगा। पर ये सरासर गलत है, क्योंकि सिविल वालों के लिए क्या है, वो अगर केवल अपना सर्विस में अनफिट है तो उनको इनवैलिड Pension मिलता है बिलो 10 इयर्स केस में, ठीक है। खुद का जो सर्विस है उस सर्विस में अगर अनफिट है तो मिलेगा। वायरस कोई बीएसएफ अगर सीआरपीएफ वाला है तो उनको केवल एक में अनफिट है तो उनको मिलेगा, पर आर्मी वालों के लिए, आर्मी नेवी airforce ये तीनों के लिए क्या है, दोनों ही के लिए अनफिट होना चाहिए, तो ये गलत है, इसलिए इसके लिए केस टेकअप किया गया, ठीक है। पर अभी तक इसका कोई फाइनलाइज, अ, कोई ऑर्डर नहीं आया। उम्मीद है कि बहुत जल्द आ जाएगा कि सिर्फ इन मिलिट्री सर्विस के लिए अनफिट होंगे तो उनको इनवैलिड Pension मिलेगा in case of below 10 years, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया। और आज, अ, जो क्वेश्चंस है, अ, क्वेश्चन थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए सुनील सिंह जी, आपने क्वेश्चन पूछा है कि आपका 12 ईयर सर्विस NANA case है, आप अनुलिंग, अ, करने से Pension ग्रेचुइटी अभी बेनिफिट मिलता है सर? हाँ देखिए, अ, जो चीज़ मैंने बताया उसका हिसाब से अगर आप अनुलिंग करते हैं तो you are counted as invalid out of service, ठीक है, क्योंकि एस सी आर सी, अ, जो, अ, होता है आपका सुटेबिलिटी कम रिटेंशन सर्टिफिकेट, जहाँ पे आपसे, अ, जो है आपका, अ, शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट ऑफर किया जाता है, आप उसमें अगर अनुलिंग करते हैं तो you will be treated as medically invalidate out of service. Medically invalidate out of service का केस में जो पेंशनरी बेनिफिट का जो रूल्स है वो क्या है, इन केस ऑफ एट्रीब्यूटेबल और एग्रीवेटेड आपको Disability Pension मिलेगा, ठीक है। In case of not attributable not aggravated आपका 10 साल सर्विस ऑलरेडी हो चुका है, 12 साल सर्विस है, तो आपको नेचुरली इनवैलिड Pension मिलेगा, यही सिस्टम है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बीरूमन जी, आपका क्वेश्चन ये है कि आपका सर्विस 6 साल है और आपका medical category H two permanent है, एग्रीवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस है, ठीक है, और अगर आप एस सी आर सी में एनरोलिंग करके घर चला जा, जाता हूँ और मुझे सिर्फ Disability Pension दे तो क्या मुझे exserviceman quota मिलेगा? देखिए ऐसे कोई ऑर्डर नहीं है। एस सी आर सी में आप एनरोलिंग करेंगे तो आपको केवल Disability Pension मिलेगा, आपको, आपको केवल डिसेबिलिटी एलिमेंट मिलेगा, आपको दोनों ही एलिमेंट मिलेगा, disability element and service element, ठीक है, आपको दोनों ही मिलेगा। हाँ आपने सही लिखा Disability Pension, ये दोनों को मिला करके Disability Pension कहा जाता है, disability element and service element, okay, आपको दोनों ही चीजें मिलेगा और 100% आपको exserviceman quota मिलेगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, आपको exserviceman quota जहाँ जहाँ भी एप्लीकेबल है, जॉब के लिए आपको मिलेगा, वेलफेयर के लिए आपको मिलेगा, हर जगह में आपको exserviceman quota मिलेगा। देखिए, कोई भी रिक्रूट अगर बोर्डेड आउट होते हैं तो उनको भी exserviceman स्टेटस दिया जाता है, ठीक है। तो आपको तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, आपको मिलने का ना मिलने का कोई सवाल ही नहीं है, आप बिल्कुल बेफिक्र होके जा सकते हैं। पर अभी तक ऐसे केसेस बहुत कम है जो कि बिलो फिफ्टीन ईयर्स केसेस में अनुलिंग करके घर जाते हैं, क्योंकि लोग सभी डरते हैं, बाई द वे मुझे नहीं मिला तो, है ना, ये सब चीज़ों से लोग डरते हैं, ठीक है। तो अगर आपका मन में भी कोई अगर इस, इस टाइप का कोई अगर डर है तो आप अपने डर को हटाने के लिए आप एक काम कर सकते हैं। मैं सबको सजेस्ट करता हूँ, देखिए ये जो चीज़ें हैं, जो आरटीआई का जो रिप्लाई है, ये किसने दिया हुआ है? PCDA Pension ने दिया हुआ है। PCDA Pension सैंक्शनिंग अथॉरिटी है। PCDA Pension किस बेस पे सैंक्शन करता है? आपका रिकॉर्ड ऑफिस, रिकॉर्ड ऑफिस जो डॉक्यूमेंट भेजते हैं उस बेसिस पे। और मान लीजिए आपका रिकॉर्ड ऑफिस का जो लोग बैठे उनके दिमाग में ये है कि इसका सर्विस पंद्रह साल नहीं हुआ है, अनुलिंग किया, इसको नहीं मिलेगा, और आपका केस जो है क्लेम, Pension क्लेम भेजा ही नहीं PCDA में, तो आपको कहाँ से Pension मिलेगा? नहीं मिलेगा, है कि नहीं? क्योंकि मुझे बहुत सारे लोगों ने ऐसे कंप्लेन भी किया हुआ है, लिखा है कि सर ऐसे है कि हमारा जो अनुलिंग केसेस था और हमें नहीं मिला, क्योंकि उनका केस आगे नहीं भेजा गया। रूल्स रेगुलेशन पता ही नहीं लोगों को, लोगों को बिल्कुल नहीं पता रूल्स रेगुलेशन। तो ये जो रिप्लाई है, इसका जो अथॉरिटी है, ये सारे अथॉरिटी हमारे website में है, इसको ले करके आप प्लीज़ एक बार अपना रिकॉर्ड ऑफिस में जाइए। देखिए लाइफ में जब बड़े बड़े कोई डिसीजन लेना होता है ना, तो एक बार नहीं दस बार कंफर्म करना होता है। आपका जगह पे अगर मैं भी होता, मैं भी कंफर्म करता, मैं भी ज़रूर एक बार कंफर्म करता। तो मैं आप सबको यही सजेस्ट करूँगा, आप ये जो अथॉरिटी है, ये सारी चीज़ें मैंने अपना website पे दे दिया, उसका एक प्रिंट आउट ले लीजिए, और प्रिंट आउट लेने का बाद आप उसको ले करके एक बार काइंडली विजिट कीजिए आपका जो रिकॉर्ड ऑफिस है, ठीक है, आपका रिकॉर्ड ऑफिस में जाके एक बार विजिट कीजिए और वहाँ से कंफर्म कीजिए, ठीक है। रिकॉर्ड ऑफिस में, हर एक रिकॉर्ड ऑफिस में अभी आजकल बहुत अच्छा सिस्टम है, ठीक है, आप वहाँ जा सकते हैं, पर वहाँ जाने के लिए पहले आपको परमिशन लेना पड़ेगा थ्रू योर कमांडिंग ऑफिसर, ठीक है। कमांडिंग ऑफिसर का थ्रू परमिशन लेके आप जो है इसको विजिट कर सकते हैं। और इसके लिए आप कंफर्म करने के लिए और भी तरीके हैं, आप अपने सीओ का नाम से एक पर्सनल एप्लीकेशन भी दे सकते हैं कि मुझे ये प्रॉब्लम है, मैं शेल्टर अपॉइंटमेंट लेने के लिए अनविलिंग हूँ, तो मुझे क्या क्या बेनिफिट मिलेगा ये ज़रा बताइए, तो वो भी मजबूर है, देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारे ये जो सिस्टम्स है, इस सिस्टम्स को फॉलो करके प्रॉपरली कंफर्म होके तभी आप लोग अगला जो स्टेप है वो ले। ये मेरा sorry for the interruption, due to some technical problem थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था। ओके, तो अभी देखिए जो डिसीजन मैंने जो बताया कि आपने जो डिसीजन लेना है इसके लिए आपने एक बार नहीं दस बार सोचना है और आपने ज़रूर कंफर्म करना है अपना जो अथॉरिटी है, आपका जो चैनल्स है उस चैनल से आप ज़रूर एक बार कंफर्म कीजिए और रिटर्न में कोई भी कंफर्मेशन जो है वर्बल में नहीं लेना, बिल्कुल नहीं लेना, ठीक है, वर्बल में नहीं लेना। ओके, देखिए आपको एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, मैं उस समय जो है फोर्ट विलियम में था, ईस्टर्न कमांड सिग्नल रेजिमेंट में था, ठीक है। तो एक ने जो है मुझसे पूछा था उस समय कि उनका सर्विस जो है साल था और डायबिटीज़ था उनको, तो उन्होंने क्या किया, उन्हें उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं अभी अनुलिंग करके घर जाना चाहता हूँ, तो एज एन अथॉरिटी हम तो कुछ कह नहीं सकते, फिर भी हमने उसको सजेस्ट किया था किया था देखो आपका सर्विस अभी उस दस साल नहीं हुआ, उनका केस था एन एन ए केस था, डायबिटीज़ केस था, एन एन ए केस था, तो उनसे मैंने क्लियर यही कहा था कि आपका सर्विस अभी तक दस साल नहीं हुआ, आपका एन एन ए केस है, आपको Disability Pension नहीं मिलेगा, नहीं इनवैलिड पेंशन मिलेगा, तो आप दस साल पूरा करके जाना। उसके बाद मैं वहाँ से दूसरा जगह में ट्रांसफ़र हो गया। फिर क्या हुआ, कोई क्लरिकल स्टाफ कोई था, उनको ये पता ही नहीं था कि इनवैलिड पेंशन और Disability Pension में फ़र्क क्या होता है, ठीक है। तो उन्होंने सजेस्ट किया कि नहीं आपको तो Disability Pension मिलेगा और इसके लिए कोई मिनिमम क्वालिफाइंग सर्विस नहीं है, आप अनुलिंग भर दो आपको मिल जाएगा। उस भरोसे में उस बेचारे में क्या क्या किया, उस बेचारे ने अनुलिंग भर दिया, घर चला गया, बिल्कुल सूखा, कुछ नहीं मिला, क्योंकि उस समय का जो प्रोविज़न नहीं था, बिलो टेन ईयर सर्विस वालों का जो है इनवैलिड पेंशन केस है। तो आप देखिए वो एक सिक्योरिटी गार्ड का जॉब करता है, एक सर्विस quota भी नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, बहुत दुख होता है इस टाइप का जो सिचुएशन है, बहुत दुख होता है कि किसी का गलती का वजह से किसी के ऊपर भरोसा करके जब आप एक लाइफ का इतना बड़ा डिसीजन लेते हैं, है ना, तो ये ठीक ठाक होना चाहिए। और मैं अपनी तरफ से भी कहता हूँ, कोई भी मैं जो भी बताया इसकी जो है इसके ऊपर डिपेंड करके कोई भी फाइनल जो डिसीजन वो ना ले, क्योंकि ये जो है केवल मात्र एक अथॉरिटी PCDA Pension का है, पर आपके लिए आपका फाइनल अथॉरिटी आपका रिकॉर्ड ऑफिस है। आपका रिकॉर्ड अगर PCDA Pension में आपका क्लेम नहीं भेजेंगे तो आपका पेंशन सैंक्शन नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि अभी इस समय क्या है, रिकॉर्ड ऑफिस सभी का अलग अलग पॉलिसीज बनाया हुआ है, रिकॉर्ड ऑफिस इंस्ट्रक्शन आरओआई सबका अलग अलग है। मैंने देखा ईएमसी का एक है, सिग्नल का कुछ अलग है, ईएमई का कुछ अलग है, अलग अलग है, ठीक है। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है, आप अपना ये डिसीजन लेने से पहले आप ज़रूर एक बार अपना रिकॉर्ड से संपर्क करें, ठीक है, रिकॉर्ड ऑफिस से कंफर्मेशन लें, उसके बाद ही जो बिलो फिफ्टीन ईयर्स वाला जो भी केसेस है उसके बाद ही आप फाइनल डिसीजन लें, ठीक है। अच्छा, अब और भी अगर किसी का कोई किसी प्रकार की क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं, पर देखिए क्वेश्चंस को लेने के लिए अभी थोड़ा सा ड्यू टू इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम और बेटर सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हमने एक सिस्टम रखा कि हमारे इस चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा। ज्वाइन करने से क्या होगा, आपका जो बिल्कुल जो खास क्वेश्चंस है, जो कि टू द पॉइंट है, वो मैं जवाब दे पाऊँगा। क्वेश्चंस भी कम होंगे क्योंकि एक साथ फ्री फ्लो होने से एक साथ एक हज़ार क्वेश्चन आ जाता है, फिर इसको सॉल्व करना, इस सवाल का जवाब देना बहुत मुश्किल होता है। किसी का सवाल का मैं दे पाता हूँ जवाब, किसी का नहीं दे पाता हूँ। जिनको जवाब नहीं मिलता है वो उनको थोड़ा सा ख़राब लगता है। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आ, मेरी वजह से आप हार्ट हो, ठीक है। इसलिए आप प्लीज़ चैनल ज्वाइन करें अगर आपको कोई सवाल मुझसे पूछना है, डायरेक्ट अभी जानना है। अदरवाइज़ आप आ, मुझे आ, जो वीडियो कमेंट्स है उसमें भेज सकते हैं, ठीक है। हमारा जो बैक ऑफिस है, आ, जो सपोर्ट टीम है, वो आपका सवालों को देख करके जवाब ज़रूर देंगे, ठीक है। सो दोस्तों आज का जो ख़ास यही था और एक दो क्वेश्चन था जो पहले लोगों ने पूछा है, खास करके पे प्रोटेक्शन के बारे में। देखिए, पे प्रोटेक्शन तो नहीं होता है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट में, बैंक में होता है, ठीक है। तो पे pay fixation होता है। pay fixation का मतलब ये है कि आपका जो न्यू पोस्ट में जब आप ज्वाइन कर रहे हैं तो उस पोस्ट में आपका पे फिक्स किया जाएगा। वो हो सकता है कि आपका लास्ट पे के हिसाब से या फिर आपका न्यू जो आपने आ, जो नए पोस्ट में ज्वाइन किया उसके हिसाब से। तो अभी तक का जो रूल्स है फॉर पीबीओआर कि आपका जो रीएम्प्लॉयड पोस्ट है उसी के हिसाब से आपका फिक्सेशन होगा। पर जो 1986 से लेकर के अभी तक जो ये जो एक डिसिमिल एक जो डिस्क्रिपेंसीज है, क्योंकि कमीशन ऑफिसर्स के, के लिए क्या है कि लास्ट पे में होगा और नॉन कमीशन के लिए क्या होगा, जे सी ओ सबके लिए क्या होगा कि एज पर रीएम्प्लॉयड पोस्ट होगा। तो ये दोनों में जो डिस्पैरिटी है इसको रिमूव करने के लिए आपको पता होगा, हमने बहुत बार डिस्कस भी किया कि हमने बहुत सारे जो है कम्युनिकेशंस किया, मीटिंग किया, उनके साथ जो है डिबेट किया। तो उसके बाद फाइनली वो लोग कन्विंस हुए और ड्राफ्ट भी बन गया, जो रिवाइज्ड जो पॉलिसी है जहाँ पे कोई डिस्क्रिपेंसी नहीं रहेगा, कोई डिस्पैरिटी नहीं रहेगा, ठीक है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं रहेगा। एज पर आर्टिकल 14 सबके लिए बराबर सुविधा होना चाहिए ना, है ना। तो ये बराबर सुविधा अभी मिलेगा, इसके लिए ड्राफ्ट बन चुका है। पर प्रॉब्लम थोड़ा सा ये रह गया कि इसका जो फाइनल जो अप्रूवल है वो फाइनेंशियल रिलेटेड कुछ है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर से, मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस से लेना है। तो उन्होंने कुछ डाटा मांगा हुआ है, वो डाटा डीओपीटी ने प्रोवाइड करना है। तो इसके लिए थोड़ा सा समय लग रहा है। उम्मीद है कि बहुत जल्द ये सॉल्व हो जाएगा और हम लोगों को बहुत जल्द विद इन सिक्स मंथ जो है pay fixation benefit as per last pay drawn, ठीक है, आप लोग सब सबको मिलेगा। ओके, अच्छा, अभी अभी एक नए मेंबर ज्वाइन किया, नरेश जी, वेलकम. नरेश राव जी, आपका क्वेश्चन है कि <clears throat> आपका ड्यूडेनल अल्सर 532 डिसेबिलिटी है, सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा? देखिए, आप आपका जो क्या आप सर्विस में है या फिर आप रिटायर्ड है, ये आपने नहीं बताया। अगर आप सर्विस पे हैं, ठीक है, तो आपका जो सर, जो सर्टिफिकेट है वो कंसर्न सर्विस हॉस्पिटल आपको देंगे, ओके। और अगर आप रिटायर्ड है तो इस सर्विस के लिए आपका जो ECHS ऑफिस है वहाँ से आपको कंटेक्ट करना पड़ेगा। ECHS ऑफिस ये सभी चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। और मोर ओवर, ठीक है, आप रिटायर्ड है नरेश जी, तो रिटायर्ड के लिए ECHS ऑफिस में आपको कंटेक्ट करना पड़ेगा। और अगर ECHS ऑफिस आपसे ये कहता है कि we are not mean for certification, we are only for treatment, तो आपको आपका जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ जाके आपको कंटेक्ट करना है डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के लिए। पर आपको ये बता देता हूँ, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जो सिविल अथॉरिटी है उन्हीं लोगों को देते हैं जिनको PWD, पर्सनल विद डिसेबिलिटी, जो कि नोटेबल डिसेबिलिटी होता है, जैसे फिजिकल डिसेबिलिटी है जिस वजह से चल नहीं पाता है, या फिर हियरिंग है, ईआर का है, इस टाइप का होता है। जो मेडिकल डिसेबिलिटीज़ होता है जो कि बाहर से जिसका नोटिफाइड नहीं है, बाहर से पता नहीं लगता है, इस टाइप का जो डिसेबिलिटी है, इस केसेस में कुछ रिस्ट्रिक्शन है। आ, फिर भी आप अप्रोच कर सकते हैं आपका जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ पे। आ, उससे पहले आप ECHS में ज़रूर एक बार अप्रोच करें, वहाँ से आपको आपका जो डिसेबिलिटी जो परसेंटेज है वो तो लोग ऑथराइज नहीं है देने के लिए। ECHS is not authorised, ठीक है, ECHS is not authorise to certify your disability, okay, but uh, they can issue uh, they can issue only and only the name of the disease you are suffering from, okay. जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का आप बात कर रहे हैं, जिसको दे करके आपको जब आ, कहीं लेना है तो वहाँ दे सकते हैं, वो तो केवल और केवल मात्र आपका जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वही ऑथराइज है, सिविल अथॉरिटी ही ऑथराइज है। अदरवाइज आपका जो आरएमबी प्रोसीडिंग है that will suffice for the purpose, okay. RMB का जो है उसमें आपका परसेंटेज लिखा रहता है, वो आप दिखा सकते हैं, अलग से कोई सर्टिफिकेट बनाने का आपका ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ओके। अच्छा, दूसरा मनु जी आपका कहना है, आपने क्वेश्चन रखा कि minimum balance service of unwilling in SCRC क्या होता है, आ, क्या होता है। देखिए एससीआरसी में अनविलिंग देने के लिए अभी अभी जस्ट मैंने बताया था कि आरटीआई का जो रिप्लाई है उसके हिसाब से आप एससीआरसी में अनविलिंग करके घर जाना चाहते हैं, एससीआरसी में आप अनविलिंग करके घर जाना चाहते हैं, आपका केस जो है अगर एग्रीवेटेड या एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस है और आपको disability pension लेना है तो कोई मिनिमम सर्विस नहीं है, ठीक है, कोई मिनिमम सर्विस का इसमें जो है नहीं है। आपका सर्विस एक दिन हो तब भी आप जा सकते हैं, और मैक्सिमम जो सर्विस है वो तो आप जा ही सकते हैं, इसमें कोई मिनिमम सर्विस का रिस्ट्रिक्शन नहीं है। पर अगर आपका केस एन ए एन ए है, एट्रीब्यूटेबल या एग्रीवेटेड नहीं है, तो आपको इनवैलिड Pension तभी मिलेगा, आपका सर्विस 10 साल होना चाहिए, इन जनरल 10 साल होना चाहिए, अदरवाइज आपको इनवैलिड Pension नहीं मिलेगा। 10 साल से कम है तो आपको तब मिलता है जब आप you are fit unfit for civil and military, वो तो आप है ही नहीं, आपको देंगे नहीं डॉक्टर, तो आपका मिनिमम 10 साल सर्विस होना चाहिए, तभी आपको इनवैलिड Pension मिलेगा। Okay okay. Next Naresh Rao ji, आपने बताया कि आपका मेजर ऑपरेशन हुआ था और फॉर लाइफ आरएमबी ने 50% किया, ठीक है। देखिए अगर फॉर लाइफ आरएमबी ने 50% किया और ये जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपने प्रोड्यूस करना है, खास करके जो बैंकिंग सर्विस के लिए, आईबीपीएस के लिए, वहाँ पे कुछ कंडीशंस है। आपका डिसेबिलिटी मिनिमम 40% होना चाहिए, तो आपका 50% है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, आपका जो डिसेबिलिटी है एग्रीवेटेड सॉरी एट्रीब्यूटेबल होना चाहिए, attributable to military service, aggravated होने से नहीं चलेगा, एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस होना चाहिए और 40% डिसेबिलिटी होना चाहिए, तभी आपका ये जो डिसेबिलिटी है ये डिसेबल सोल्जर आपको काउंट किया जाएगा for the IBPS banking service के लिए। और भी जहाँ जहाँ भी है हर जगह में लगभग यही रूल है कि एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस होना चाहिए। तो इसके लिए आपको अलग से कोई सर्टिफिकेट बनाने की जरूरत नहीं है, आपका जो आरएमबी प्रोसीडिंग है that will suffice for the purpose. Okay, अच्छा, और भी अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप अभी दे सकते हैं, ठीक है। और अगर नहीं है तो आज के लिए आज का जो सेशन है यहीं जो है टर्मिनेट करते हैं। फिर मिलेंगे टुमारो 8:30 पी एम पर। जैसे कि मैंने लास्ट वीक आपको बताया था कि संडे को हम कोशिश करेंगे कि कैरियर के ऊपर बात करने के लिए। देखिए हमारे पास जो मेन प्रॉब्लम्स होता है, मेन प्रॉब्लम्स होता है, दो प्रॉब्लम है। एक तो पेंशनरी प्रॉब्लम है, नंबर टू प्रॉब्लम होता है हमारा रीसेटलमेंट प्रॉब्लम। रीसेटलमेंट प्रॉब्लम में अभी एक प्रॉब्लम और जुड़ गया, क्योंकि आप जब रिटायर होते हैं आपका रीसेटलमेंट का साथ साथ आपका बच्चों का भी जॉब एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ गया। आपका exserviceman quota में कहीं ना कहीं आपको अगर मिल भी गया तो बच्चों को जो है कहीं सेट करना और भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा है, हर जगह में कंपटीशन है, कहीं भी जाएंगे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो इस कंपटीटिव दुनिया में कैसे आप इफेक्टिव स्टडी करके बच्चे कैसे मैक्सिमम सक्सेस हासिल कर सकता है, बच्चे भी और आप भी, वो सारे टेक्निक आपको सिखाएंगे, ठीक है। बहुत सारे करियर अपॉर्चुनिटीज़ है, उस बारे में बात करेंगे। कल जो है हम बात करेंगे इसी बात के ऊपर, इसी टॉपिक के ऊपर। उम्मीद है कि आपको आज का जो भी डिस्कशन हुआ है उससे आपको कुछ हेल्पफुल होगा आपका ये जो डिस्कशन। और इसी तरह का आपका जो सपोर्ट है, आपकी वजह से मैं आज यहाँ पे आ पाया हूँ। इसी तरह आप सपोर्ट करते रहिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।